दोस्तों आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और यूट्यूब बेल आइकॉन दबा कर पाएं दुनिया की सारी रोचक खबरे फटाफट एश्वर्या राय और उनकी नंद श्वेता नंदा के बीच आई टिकरार एक दुसरे से नहीं करती बा तर्प महानायक अमिताब बच्चन के बेटे अभिशेक ने विश्व सुंदरी एश्वर्या राय से साल 2007 में शादी रचाई थी पिछले कुछ दिनों से फिल्म इंडिस्ट्री में लोगों के बीच इस बात को लेकर चर्चा हो रही है कि एक ट्रेस एश्वर या राय और उनके पती अभिशेक बच्चन जलसा छोड़ मुंबई में अपने लच्चरी अपार्टमेंट में शिफ्ट होने वाले हैं अभी ये स्टार कपल अपने पिता अमिताब बच्चन और मा जया बच्चन के साथ उनके घर जलसा में ही रह रहे हैं लेटिस्ट हबर ये आई है कि बच्चन परिवार की बहु एश्वर्या राय और बच्चन परिवार की बेटी श्वेता नंदा के बीच कुछ ठीट नहीं चल रहा है पता चला है कि दूनों के बीच टिक्रार आ गई है और दूनों एक दुसरे से बिलकुल बात चीत नहीं कर रही है इस बात का लेटिस्ट सबूट ये है कि हाल ही में फराह खान ने अपने जन्दन की एक बड़ी पार्टी रखी थी जिसका हिस्सा श्वेता नंदा अभिशेक बच्चन और नव्या नवेली बने लेकिन एश्वर्या इस पार्टी में आई ही नहीं इसके अलावा हाल ही में दूनों को विराट अनुष्का के मुंबई में रखे गए रिसेप्शन पर भी एक दूसरे को पूरी तरह से इग्नो करते हुए देखा गया और दूनों को ही काफी अजीव चेहरे बनाते देखा गया एक दूसरे के आसपास केवल इतना ही नहीं श्वेता तो एश्वर्या की बेटी आराध्या बच्चन के छटे जंदिन के बड़ी पार्टी से लेके घरेलू डिन तक का हिस्सा नहीं बनी इसकी वजह भला क्या ही हो सकती है अभी इस बात में कोई शक्रह ही नहीं गया है कि दोनों अश्वर्या श्वेता के बीच बिलकुल बात चीत नहीं है अश्वर्या आखरी नजर आईं फिल्म ए दिल है मुश्किल और वहाँ आजकल व्यास्त है अपनी अगली फिल्म फनी खान की शूटिंग में जो की जाएगी रिलीज 2018 के इप के मौके पर दोस्तों अगर आपको हमारी यह खबर अच्छी लगे तो कमेंट करके बताएं और लाइक और शेयर जरूर कीजिए